जनवरी 2024 से GSTR 1 के अंदर दो नई टेबल ऐड हो गई हैं, table number 14, table number 15। अगर आप या आपका कोई client Amazon, Flipkart, Meesho, Myntra, Snapdeal, swiggy, zomato, ola, Uber, OYO या फिर अर्बन कंपनी से रिलेटेड है तो आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, बिकॉज आपके लिए GSTR 1 filing के स्ट्रक्चर के अंदर चेंजेस आने वाले हैं। दो नई टेबल ऐड हुई हैं जो कि आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। हे गाइस, मैं हूं विवेक फ्रॉम fintaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन की। विदाउट एनी फर्दर डू आपको सीधा समझाता हूं क्या चेंजेस आए हैं और क्या टेबल GSTR 1 के अंदर ऐड हुई है। गाइस, GSTR 1 को डिटेल में समझने से पहले आपको बताना चाहूंगा, स्पेशली जो e-commerce ऑपरेटर और ऑनलाइन सेलर हैं, Amazon, Flipkart, मीशो, ओयो और मिंत्रा, इन सब पे अगर आप सेलिंग करते हो तो आपके लिए GSTR 1 में बदलाव होने वाले हैं। और ये जितने भी बदलाव हैं GSTR 1 में जो हो रहे हैं, ये मेरे अपकमिंग कोर्स में मैं कवर करने वाला हूँ। तीन कोर्स अपडेट होने वाले हैं। अगर आपने कोर्स लिया हुआ है तो आपके लिए छोटी सी इंफॉर्मेशन है। एक तो हमारा tax combo, GST, ITR and TDS, GST का प्रैक्टिकल कोर्स और एक ऑनलाइन सेलर। इसके अंदर मैं काफ़ी सारी केस स्टडीज जो नई आई हैं जनवरी 24 की उसको ऐड करूंगा, बट वेट कीजिएगा, फरवरी में वो ऐड हो पाएंगी बिकॉज जनवरी की रिटर्न जो जाएगी वो फेब मंथ में जाएगी। तो इन तीन कोर्सेज के अंदर मैं नए सेशन सारे के सारे अपडेट करके आपको देने वाला हूं, ठीक है। चलिए अब समझिए अपडेट क्या आई है GST पोर्टल पे। सबसे पहले चलो सर, फालतू की बातें बंद करो, हमको दिखाओ टेबल क्या नहीं आई है। आ, तो जनवरी मंथ की GSTR 1 में जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको दो टेबल दिख जाएंगी। मैं आपको आज एग्जांपल के साथ में बताने वाला हूँ सारी चीजें। छोटी सी मिस्टेक कर दोगे GST रिटर्न गलत हो जाएगी, ध्यान से देख लेना। Table number 14, table number 15, actual practically January 24 की रिटर्न मैं दिखा रहा हूँ, आप अपने किसी क्लाइंट की चेक कर लेना। यहाँ पर ये ये रिटर्न्स आ चुकी हैं। इनको समझाने से पहले कुछ टर्म समझ लो, बिकॉज अगर जरा सी टर्म इधर की उधर कर दी आपने तो बहुत ज्यादा दिक्कत हो सकती है और गलत रिपोर्टिंग आप कर सकते हो अपनी GSTR 1 के अंदर। इसीलिए वीडियो लास्ट तक देखना। और सबसे पहले कुछ बेसिक पॉइंट समझ लीजिए आप, कुछ टर्म समझिए आप। एक टर्म होती है e commerce operator. E commerce operator GST के अंदर एक टर्म है। e-commerce ऑपरेटर का मतलब क्या होता है? e-commerce ऑपरेटर का मतलब होता है एक मार्केट प्लेस या फिर एक एग्रीगेटर जहां पर बहुत सारे सप्लायर, बहुत सारे सेलर, बहुत सारे सर्विस प्रोवाइडर आकर के अपनी सर्विसेज या फिर गुड्स को सेल करते हैं। एग्जाम्पल के लिए बताऊं, जैसे कि Amazon, Flipkart, Meesho, swiggy, Ola, Uber. Amazon पे Amazon तो अपनी गुड्स बेचता ही है, उसके अलावा Amazon एक मार्केट प्लेस है जहां पर बहुत सारे सेलर्स होते हैं, बहुत सारे बायर्स होते हैं और वहां पर ट्रेड होता है। Flipkart भी एक मार्केट प्लेस है। इसी तरीके से ola, Uber क्या होते हैं, इनको मार्केट प्लेस नहीं, क्योंकि ये सर्विस प्रोवाइडर करते हैं तो इनको एग्रीगेटर बोला जाता है। बिकॉज आपने देखा होगा ola की जो गाड़ियां होती हैं वो ola ओन नहीं करता, ola एक एग्रीगेटर का काम करते हैं, उबर एक एग्रीगेटर का काम करती है और ओयो भी इसी तरीके से काम करता है। ओयो भी एक एग्रीगेटर का काम करता है। ओयो के अपने होटल्स भी हैं, लेकिन उसके साथ साथ नेटवर्क भी है होटल किसी और का होता है, उसमें ब्रांडिंग ओयो की होती है। वाई? बिकॉज ओयो एक उसको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। Flipkart, मीशो, मिंत्रा, स्नैपडील, swiggy, zomato ये अपना प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं और जिसके बदले में कमीशन या प्लेटफॉर्म फी जो भी फीस है वो चार्ज किया जाता है सेलर से। ठीक है, तो इस तरीके से ये काम होता है। तो e-commerce ऑपरेटर जब मैं बोल रहा हूं या फिर GST रिटर्न में अभी हम देखेंगे वहां जहां पर भी e-commerce ऑपरेटर लिखा हुआ है तो e-commerce ऑपरेटर का मतलब क्या है? Amazon, Flipkart, Meesho, Snapdeal, Myntra. जब आप GST रजिस्ट्रेशन करवाने जाते हैं तो जब पार्ट ए फाइल करते हैं तो वहां पे ऑप्शन आते हैं आर यू, आप कैसे रजिस्टर होना चाहते हैं एज अ टैक्स पेयर, वहीं पर एक ऑप्शन आता है e-commerce ऑपरेटर का। तो अगर आपका ये मार्केट प्लेस है, प्लेटफॉर्म है और उस सिनेरियो में आप जो है ई as a e commerce operator register होना चाहते हैं, तब आपको वो ऑप्शन सेलेक्ट करना होता है। तो ये टर्म आपको क्लैरिफाई हुई होगी कि e-commerce ऑपरेटर का मतलब क्या होता है GST के पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा पॉइंट होता है सप्लायर। दूसरा पॉइंट हमारा है सप्लायर या फिर ऑनलाइन सेलर। ऑनलाइन सेलर या सप्लायर में कौन आ सकता है? मैं आ सकता हूं, आप आ सकते हैं, कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी आ सकती है, कोई एंटिटी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी पर्सन जो इन प्लेटफॉर्म के ऊपर, जो e-commerce ऑपरेटर के ऊपर अपनी गुड्स को सेल करता है, उसको बोलते हैं ऑनलाइन सेलर या फिर सप्लायर। सो यहां पर हमने, मैंने बताया हुआ person who sell goods online through e commerce operator, उसको बोला जाता है सप्लायर या फिर ऑनलाइन सेलर। ये छोटी छोटी टर्म्स हैं, बट अभी अगर मैं Table 14 आपको समझाऊंगा तो तोते उड़ जाएंगे, बिकॉज उसमें एक छोटी सी कॉम्प्लेक्सिटी आ गई है। ठीक है, तो ये चीज समझ में आ गई। उसके बाद e-commerce ऑपरेटर को GST के अंदर हम दो पार्ट में बांटते हैं। एक है e-commerce ऑपरेटर जो कि लायबल है to collect TCS under section number 52। Section 52 के अंदर गवर्नमेंट ने बोला है कि जो e-commerce operators हैं, जो गुड्स जिनके जिन मार्केट प्लेस पे गुड्स बेची जाती है, उनको TCS कलेक्ट करना होगा। फॉर एग्जाम्पल यहां पर मैंने आपको एग्जाम्पल दिए हैं कुछ, ये ये सारे आपके एग्जाम्पल हैं जो लायबल हैं TCS कलेक्ट करने के लिए। अगर आप अपने किसी क्लाइंट का जो Amazon पर डील करता है या फिर अगर आप खुद इन प्लेटफॉर्म पे काम करते हैं तो आपकी TCS रिटर्न आप फाइल करते हो और वहां से जो TCS है वो आपके GST पोर्टल पे ऐड होता है, मतलब आपके कैश लेजर में वो TCS का अमाउंट ऐड हो जाता है, वन परसेंट TCS काटा जाता है। फॉर your information बता देता हूँ। So Amazon, Flipkart, Meesho, Myntra, Snapdeal, these are the platform जो लायबल है टू डिडक्ट TCS। यहां पे मैं एग्जांपल इसलिए दे रहा हूं आप इजीली समझ पाए कि मैं क्या बात कर रहा हूं। तो ये सब लायबल हैं to collect TCS under section number 52। Okay, एक हमारा सेक्शन होता है section number 9 sub section 5। Section 9 sub section 5 में गवर्नमेंट कुछ स्पेसिफिक सर्विसेज को नोटिफाई करती है। मैं रिपीट करूंगा, कुछ स्पेसिफिक सर्विसेज। कौन कौन सी सर्विसेज? सारी सर्विसेज नहीं, स्पेसिफिक सर्विसेज जैसे कि होटल एकोमोडेशन की सर्विसेज, जैसे कि हाउस कीपिंग क्लीनिंग की सर्विसेज, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर की सर्विसेज। तो इसके लिए जो एग्जांपल हमारे होंगे वो है swiggy, zomato, ola, Uber, OYO और अर्बन कंपनी, ये सारी जो एंटिटीज हैं ये section number 9 sub section 5 के अंदर फॉल करती हैं। नाउ इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है? सेक्शन 9 सब सेक्शन 5 में जो एंटिटी है उस केस में जो सप्लायर है, जो सर्विस प्रोवाइडर है, उसको टैक्स कलेक्ट करने की या जीएसटी कलेक्ट करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। जो e-commerce ऑपरेटर है वो जीएसटी कलेक्ट करेगा और वो गवर्नमेंट को पे करेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं, आ, swiggy या zomato के ऊपर मेरा एक रेस्टोरेंट है और मैं swiggy zomato पर रजिस्टर कर लेता हूं, मैं वहां पे हंड्रेड रुपीज़ की अपनी दाल फ्राई को ऑर्डर, अ, मतलब वहां पर रेट करता हूं, तो वो हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर फाइव परसेंट जीएसटी कलेक्ट करेगा कौन? swiggy, और वो swiggy अपने पास रख लेगा because swiggy आगे उसको गवर्नमेंट को पे करेगा। वो एक सौ पांच रुपये मुझे नहीं मिलेंगे, मुझे ओनली हंड्रेड रुपीज़, उसमें से कमीशन जो भी होगा swiggy का या प्लेटफॉर्म फीस वो माइनस होगी, मुझे वो मिलेगा। तो जीएसटी का पैसा मुझे नहीं मिलता इस केस में, because section 9 sub section 5 के अंदर जो e-commerce ऑपरेटर होता है, swiggy, zomato, ola, Uber, OYO, Urban Company, they are liable to pay GST on supplies जो कि उनके प्लेटफॉर्म के थ्रू हो रही हैं। वहीं दूसरी तरफ जो Amazon, Flipkart, Meesho, Myntra, Snapdeal, यानी जिनके ऊपर गुड्स की सेलिंग हो रही है, दोनों में डिफरेंशिएट अगर आप करना चाहो ना तो इन प्लेटफॉर्म पर गुड्स की सेलिंग होती है और नीचे जो है वो स्पेसिफिक सर्विसेज, यहां पे सारी सर्विसेज भी नहीं आती, स्पेसिफिक सर्विसेज जो है वो सेक्शन नाइन फाइव के अंदर कवर होती है। ठीक है, Amazon Flipkart के ऊपर Amazon Flipkart को जीएसटी नहीं, जीएसटी की लायबिलिटी नहीं आती। देखो Amazon पे अगर मैं हंड्रेड रुपीज का कोई गुड्स बेच रहा हूं, मान लो फाइव परसेंट उसका रेट है, सेम एग्जांपल यहां पर लेता हूं, आप इजीली समझ पाओगे। एक सौ पांच रुपये हुआ, Amazon क्या करेगा, एक सौ पांच रुपए में से माइनस करेगा अपना कमीशन और शिपिंग चार्ज और मुझको पे कर देगा। नीचे swiggy ने क्या किया था, swiggy ने हंड्रेड रुपीज में से कमीशन माइनस किया, swiggy ने एक सौ, swiggy को भी एक सौ पांच रुपए मिले, Amazon को भी एक सौ पांच मिले, बट swiggy की अपनी लायबिलिटी है जो फाइव परसेंट है ना, वो swiggy की लायबिलिटी है, वो जीएसटी गवर्नमेंट को पे करना। इसीलिए swiggy वाला क्या करेगा, मुझको हंड्रेड रुपीज माइनस कमीशन करके पे कर देगा और वो फाइव रुपीज अपने पास रख लेगा, बिकॉज अपने पास नहीं रखेगा, उसको आगे गवर्नमेंट को पे करना है, उसकी लायबिलिटी आएगी जीएसटी पे करने की इन प्लेटफॉर्म्स की। वहीं पर जो Amazon वाला केस है, Amazon के केस में ऐसा नहीं होता। Amazon के केस में जो कैलकुलेशन होगी वहां 105 माइनस कमीशन माइनस शिपिंग और जो बैलेंस बचेगा वो मुझको मिलेगा। यानी Amazon के केस में जो सप्लायर है, जो सेलर है, उसकी लायबिलिटी आती है जीएसटी पे करने की। और जो सेक्शन 9 सबसेक्शन सेक्शन 5 के अंदर e-commerce ऑपरेटर है, वहां पर e-commerce ऑपरेटर की लायबिलिटी आती है टैक्स पे करने की। इसीलिए अगर आप इन वर्डिंग्स को ध्यान से पढ़ोगे तो e commerce operator liable to collect TCS, तो इनको लेकिन टीसीएस कलेक्ट करना होता है स्पेसिफिकली सेक्शन 52 के अंदर। लेकिन यहां पर सबसेक्शन सेक्शन 9 सबसेक्शन 5 के अंदर ये वाले e-commerce ऑपरेटर फॉल करते हैं। दोनों में डिफरेंस आप समझ गए, दोनों में क्या डिफरेंस है, मेनली डिफरेंस आपको समझना पड़ेगा, बिकॉज हमारे पास हजारों क्लाइंट हैं जो ऑनलाइन सेलर ही हैं। तो इस चीज़ को डिटेल में वैसे मैं अपनी टीम के लिए समझाने वाला था, बट ये वीडियो यूट्यूब पे सभी के लिए फ्री में अवेलेबल होने वाली है। बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अभी तो स्टार्ट हुआ है सेशन, सेशन थोड़ा सा डिटेल रखूंगा, लास्ट तक रुकेगा, बहुत चीज़ें सीख करके जाओगी। उसके बाद अब आ जाओ GSTR 1 के अंदर। सबसे पहला क्वेश्चन तो ये आएगा, दो नई टेबल आई है, एक तो टेबल नंबर 14 आई है, एक टेबल नंबर 15 आई है। क्या सर इसके अलावा भी कोई चेंज हुआ है GST की किसी टेबल में? यस, चेंज हुआ है, टेबल नंबर 7 के अंदर चेंज हुआ है। यस सर, टेबल नंबर 7 में क्या चेंज आया सबसे पहले आप वो समझिए। देखिए टेबल नंबर 7 के अंदर आप जाएंगे आपको सेम मिलेगा। सर क्या चेंज आया? कुछ भी चेंज नहीं आया, बट यहां पर जो नोटिफिकेशन है 26 बाय 2022 नोटिफिकेशन जब आप पढ़ोगे, जिसके अंदर टेबल 14 और टेबल 15 ऐड हुई है, ऐसे हवा हवा में तो ऐड हुई नहीं होगी, इसके पीछे कोई नोटिफिकेशन होगी जिसके थ्रू ये ऐड हुई होगी। इसमें जब आप टेबल नंबर 7 में जाओगे तो टेबल 7 में आपको एक चीज मिलेगी, यहां पर कंसोलिडेट रेट आउटवर्ड सप्लाई आएगी, including supply made through e commerce operator attracting TCS. इसका मतलब क्या हुआ? देखो जब आप ऑनलाइन फाइलिंग करते हो, जैसे एड रिकॉर्ड किया आपने, मान लो Flipkart की मैं रिटर्न फाइल कर रहा हूँ, एग्जाम्पल आपको देता हूँ, जैसे ये एग्जाम्पल आ गया, तो यहाँ पे जैसे मैंने, मैं दिल्ली में हूँ, चंडीगढ़ में मैंने सप्लाई की, टैक्सेबल वैल्यू मेरी आ गई 50,000 की एंड रेट आ गया 18% का एंड IGST मेरा आ गया 9,000 का। मैंने इसको सेव कर दिया। यहाँ पर कहीं भी ऑप्शन नहीं आता और यहाँ पर पहले भी ऑप्शन नहीं आता था, लेकिन जब आप इसको सेव कर देते थे ना, इस तरीके से जब आप सेव कर देते थे तो यहाँ पर एक आता था supply made through e commerce operator या other than e commerce operator. नहीं सर समझ में नहीं आ रही ये बात, क्या आप बोलना चाह रहे हो? ये ऑनलाइन मैं ना आता ही नहीं था पहले भी, तो आप नहीं समझ पाओगे। जब आप ऑफलाइन यूटिलिटीज़ की डाउनलोड करोगे ना, ऑफलाइन यूटिलिटी जब आप GSTR 1 की डाउनलोड करोगे ना, ये चीज़ें मैं आपको इतनी क्लैरिटी से बता क्यों पा रहा हूँ, क्योंकि हम तो भाई महीने की करते हैं हज़ार दो हज़ार रिटर्न, हमारे क्लाइंट्स हैं और ऑनलाइन सेलर है नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट हमारे क्लाइंट ऐसे हैं जो ऑनलाइन सेलर ही है। तो भाई ये वीडियो तो मुझे विशाल के लिए बनानी थी खैर, बट मैंने सोचा विशाल तो सीखेगा ही सीखेगा, आशीष भी सीख लेगा और साथ में रोहन भी सीख लेगा और मेरी यूट्यूब फैमिली भी सीख लेगी, तो उसमें बुराई क्या है। जब आप आ, इधर आ जाओ, चलो यहीं से देख लो, बी टू सी एस में जब आप जाते हो, बी टू सी एस में जब आप जाते हो तो यहाँ पे एक वर्डिंग लिखी होती है ओ ई, और इसको जब आप ड्रॉप डाउन करते हो ना तो एक ऑप्शन आता है, मेरे पास क्वेरीज भी आई है मेरे स्टूडेंट की कि सर अगर ये ऑनलाइन सेलर की सप्लाई है, फॉर एग्जांपल ये ले लो, अगर ये ऑनलाइन सेलर की सप्लाई है तो आपको यहां पर ई सेलेक्ट करना चाहिए। यहां पर ई का मतलब होता है e-commerce operator और ओ ई का मतलब होता है other than e commerce operator. तो GST पोर्टल पे हमारे पास कोई ऐसा ऑप्शन ही नहीं था अभी तक जहां पर हम e-commerce ऑपरेटर की स्पेसिफिकली अलग से रिपोर्टिंग कर सकें, ठीक है। तो इसीलिए हमारे पास ये दो ऑप्शन आते थे, ओ ई और ई। और ना चाहते हुए भी इवन दो वो सप्लाई हमने Flipkart से की है, हमको यहां पर ओ ई ही सेलेक्ट करना होता था। मेरे पास मेरे काफी सारे स्टूडेंट्स की क्वेरीज भी आई है जिन्होंने मेरा कोर्स लिया हुआ है कि सर आपने जब इसकी फाइलिंग बताई यूटिलिटी से तो आपने ओ ई लिखा, एक Flipkart या Amazon वाला सेलर ओ ई क्यों सेलेक्ट कर रहा है यहाँ पर, वो तो ई सेलेक्ट करेगा बिकॉज उसने जो सप्लाई की है वो तो e-commerce ऑपरेटर से की है। बट GST पोर्टल पे ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं था जहां पर हम e-commerce ऑपरेटर की सप्लाई को रिपोर्ट कर सके, इसीलिए हमको ऑनलाइन ये चीज़ नहीं दिखती है ऑनलाइन, इसीलिए यहाँ पर मेरे को नहीं दिखी वो चीज़, बट ऑफलाइन में वो चीज़ आ जाती है, ठीक है। सो, दोबारा से चलो GSTR 1 की टेबल्स में चलते हैं। सो, यहाँ पर अब चेंज क्या किया गया, जनवरी से क्या चेंज आया टेबल 7 में, किसी ने बताया थोड़ी होगा, सबने ये तो बताया दो टेबल ऐड हुई है, table number 14, table number 15, table 7 में क्या चेंज आया है, कोई मतलब नहीं है किसी को। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी पिछले साल भी एक वीडियो बना दी थी जब ये नोटिफिकेशन आई थी, बट कोई बात नहीं, अब प्रैक्टिकल चीज आई तो प्रैक्टिकल सीख लो भाई, थ्योरी से अच्छा प्रैक्टिकल ज़्यादा समझ में आएगा ना। अब देखो टेबल 7 में चेंज क्या आया था, consolidated rate wise outward supply including supply made through e-commerce operator attracting TCS, तो वो इंक्लूड कर दी गई है इसी टेबल के अंदर, ठीक है। सो यहां पर अब आपको वो वाली सप्लाई भी दिखानी है जो आपने e-commerce ऑपरेटर के थ्रू की है, यानी अगर B to C, B to B है तो आप इसमें दिखाओ, देखो बी टू बी Amazon के ऊपर होती है ज़्यादातर बी टू बी, अगर आप काम करते हो तो आपको पता है, तो आप इसमें भी दिखाओगे, और जो बी टू सी की सप्लाई है उसको यहाँ पर दिखाओगे। तो सबसे पहले जो जैसे मेरा केस है, मेरे केस में मैंने आपको तीन एग्जाम्पल दिए, ये तो डमी केस है क्योंकि जनवरी का डेटा तो अभी आया नहीं, जनवरी तो चल रही है। एक्चुअल फाइलिंग मैं आपको फैम में दिखाऊंगा और कोर्स में भी ऐड करूंगा, मैंने आपको बता दी। यूट्यूब पे भी एक दो वीडियो डाल दूंगा, टेंशन ना लो, यूट्यूब पे भी हम डाल के चलेंगे, इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आपको, ठीक है। ये तो मैंने एस्टिमेट बेसिस पर आपको क्लैरिटी देने के लिए बताया है। तो जैसे मान लो हमारा क्लाइंट है, तीन मार्केट प्लेस पर काम करता है, एक मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया और बाकी भी ऐड कर देते हैं, आ, ये आसाम में ऐड कर देते हैं वन लाख का। ऑफलाइन यूटिलिटी यूटिलिटी से होता है वैसे ये काम, मैं तो ऑनलाइन आपको एग्जांपल देने के लिए खाली समझा रहा हूँ, ठीक है, बिकॉज स्टेट वाइज होता है ना, अलग अलग होता है, इसकी कॉम्पिटिशन ऑनलाइन सेलर्स की जो होती है वो सेपरेटली की जाती है, वो मैंने कोर्सेज में भी बताई है और यूट्यूब पे भी शायद आपको उसकी वीडियो मिल जाएगी। एंड गुजरात कर लेते हैं लास्ट ट्वेंटी थाउजेंड, एंड ये भी एटीन परसेंट के रेट से है, ठीक है, ठीक है। अभी सिंप्लिसिटी के लिए, बिकॉज अभी कंसेप्ट मुझको आप, आपको टेबल 14 और 15 का समझाना है, मैंने यहाँ पर अपनी टोटल सप्लाई रिपोर्ट कर दीजिए, टैक्सेबल वैल्यू ये आ गई, आईजीएसटी ये आ गया टोटल इसके ऊपर, ठीक है। सारी सप्लाई मैंने बी टू सी के अंदर रिपोर्ट कर दी। लेट अज्यूम कि बी टू बी कोई सप्लाई नहीं थी, बी टू सी की सप्लाई थी जो कि Amazon, Flipkart और मीशो के ऊपर हमने की।
मीशो को फैशनियर टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड बोला जाता है, ठीक है। ये हमने बी टू सी के अंदर ऐड कर दी, ठीक है। उसके बाद अब चेंज क्या आया है वो सुन लो। सबसे पहले तो एक छोटा सा टेक्निकल चेंज था जो टेबल सेवन में आया था, वो मैंने समझा दिया। नाउ टेबल नंबर 14 के अंदर एक इंपॉर्टेंट चेंज आया। अब आपको जो e-commerce ऑपरेटर की सप्लाई है वो टेबल नंबर 14 के अंदर अलग से स्पेसिफिकली मेंशन करनी पड़ेगी। अभी थोड़ी देर पहले मैं आपको बोल रहा था हमारे पास पोर्टल के ऊपर कोई ऐसा ऑप्शन नहीं था जहां पर हम e-commerce ऑपरेटर की सप्लाई को सेपरेटली रिपोर्ट करें, लेकिन यहां पर हमारे पास ऑप्शन आ गया है supply made through e commerce operator. अब इस वर्डिंग को ध्यान से समझो, मैंने आपको स्टार्टिंग में टर्म समझाई थी, इसलिए टर्म समझना आपके लिए बहुत जरूरी था। सप्लाई जो कि आपने की है किसके थ्रू, e-commerce ऑपरेटर के थ्रू। यहां पर ऊपर देखो एक लिखा भी हुआ है सप्लायर टू रिपोर्ट, यानी जो सप्लायर है उसको रिपोर्ट करनी है। तो अगर मैं एक ऑनलाइन सेलर, किसकी बात कर रहा हूं मैं यहां पर, एक ऑनलाइन सेलर की बात कर रहा हूं। अगर मैं Amazon पे बेच रहा हूं तो मैं अपनी बात कर रहा हूं, मैं swiggy zomato के ऊपर बेच रहा हूं और मेरा रेस्टोरेंट है तो मैं अपनी बात कर रहा हूं। गेटिंग माय पॉइंट? उस सिनेरियो में Table 14 में आपको डेटा डालना पड़ेगा। अब किस तरीके से डेटा डालेंगे ध्यान से समझो। इसके अंदर जाओगे, दो चीजें मैंने आपको समझाई थी स्टार्टिंग में, मैंने आपको दो चीजें क्लैरिफाई कर दी थी। पहला केस है वो सप्लाई जहां पर e-commerce ऑपरेटर लायबल है टीसीएस कलेक्ट करने के लिए सेक्शन 52 के अंदर। इसके अंदर मैंने आपको कौन-कौन से ऑपरेटर बताए थे जल्दी से बताओ। इसके अंदर मैंने आपको बताया था Flipkart, मीशो, मिंत्रा, स्नैपडील, ये सारे ऑपरेटर मैंने आपको इसके अंदर बताए थे। दूसरी तरफ हमारा है liable to pay tax under section 95, इसके अंदर मैंने आपको बताया था ola, ऊबर, अर्बन कंपनी और swiggy, zomato, ये सारे बताए थे सेक्शन 9 सब सेक्शन 5 के अंदर। सो, मैं जो आपको एग्जांपल दे रहा हूं उस एग्जांपल के अंदर मेरा client Flipkart, Meesho, Snap, Flipkart, Meesho and Amazon पे डील कर रहा है, तो मेरे को इसके अंदर लायबल टू कलेक्ट टैक्स के अंदर रिपोर्ट करनी पड़ेगी। कैसे रिपोर्ट होगी ध्यान से देखो, एड रिकॉर्ड करोगे, GSTIN of e commerce operator डालना पड़ेगा। वैसे मुझे नहीं पता e-commerce ऑपरेटर जो होते हैं ना, जैसे Amazon, Flipkart, वो भी आपको देते हैं, इसकी रिपोर्ट देते हैं। जी, Flipkart वाले आपको GSTR 1 की रिपोर्ट देते हैं, Amazon पे भी आपको GST की बी टू बी और बी टू सी रिपोर्ट मिलती है। Amazon पे GST की रिपोर्ट, रिपोर्ट तो मिलती नहीं आपको, तो आपको उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर डालना होता है, ठीक है। सो, इनका जो आपको GST नंबर डालना है ना, अब आप कभी कभी कंफ्यूज हो जाओगे, uh, जो e-commerce ऑपरेटर का GST होता है वो सेपरेट होता है, दो GST इनको लेके चलने होते हैं। एक इनका नॉर्मल GST होता है जो आपका शिपिंग का एक कमीशन का बिल आता होगा, वो वाला GST यहाँ पर नहीं चलेगा आपका। Amazon, Flipkart या मीशो का जो TCS वाला एज अ टैक्स कलेक्टर वाला जो उनका होगा ना, जो e-commerce ऑपरेटर वाला उनके पास जो उनका GST होगा, वो GST यहाँ पर आपको चाहिए होगा। मैं आपको बता दूंगा प्रैक्टिकल जब आएगा ना फैब में, इसकी मैं प्रैक्टिकल एक्चुअल वीडियो बनाऊंगा। अभी तो आप कंसेप्ट समझ लो, कंसेप्ट बिल्ड करो किस तरीके से रिपोर्टिंग होगी।
सर मेरे को कैसे पता चला? मेरे को सब पता है भाई, मैंने बताया ना, हम हमारा डेली का काम है करने का, तो हमको पता है कि Flipkart का e-commerce ऑपरेटर वाला GST क्या है। ठीक है, आप डालोगे तो हो सकता है यहाँ पे रॉन्ग आ जाए, तो देख लेना। वैसे ये है Flipkart वाला। नेट वैल्यू Flipkart की हमारी फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड है और I G S T nine thousand है, central tax zero, central state tax zero, इसको हमने सेव कर दिया। ठीक है, फटाफट से मैं दूसरा भी सेव कर देता हूँ Amazon वाला। ये मैं आपको जस्ट एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूँ, रियल डेटा के साथ आपको फैब के अंदर, फैब के फर्स्ट वीक में मैं दे दूंगा आपको एक वीडियो। ठीक है, एटीन थाउजेंड जीरो और जीरो, कोर्स में तो उससे जल्दी ही दे दूंगा मैं, टेंशन ना लो। टेबल नंबर 14 में तीन चीज़ें हमने डाल दी हैं। सर टेबल नंबर 15 भी तो आई है हमारी, supplies under section number nine five। यहां पर किसको रिपोर्ट करना है? पहली चीज़ देखो, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूं, छोटी छोटी चीज़ें समझानी पड़ती है ना। जो टेबल नंबर 15 है वो सप्लायर के लिए नहीं है, वो है e-commerce ऑपरेटर के लिए। ये देखो क्या लिखा हुआ है, e-commerce operator to report, यानी table 15 के अंदर जो रिपोर्टिंग करनी है वो किसको करनी है। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में आपको टर्म समझाई थी कि e-commerce ऑपरेटर का मतलब, अगर यहां e-commerce ऑपरेटर को रिपोर्ट करना है तो मैं अपनी बात नहीं कर रहा, अगर मैं Amazon पे बेच रहा हूं तो मैं तो online सेलर हूं, मैं e-commerce ऑपरेटर थोड़ी हूं। तो table 15 जो फिल करनी है वो किसको फिल करनी है? वो फिल करनी है Flipkart, मीशो, Amazon, Myntra, swiggy, zomato। जो मैंने आपको एग्जांपल, ये कुछ मैं एग्जांपल दिए, इसके अलावा भी एग्जांपल्स हो सकते। थ्री बी के अंदर तो जी बहुत सिंपल सा इंपैक्ट पड़ेगा, मैं आपको बता देता हूँ क्या इंपैक्ट पड़ेगा थ्री बी के अंदर। जनवरी की थ्री, अच्छा जनवरी की थ्री बी तो अभी आएगी नहीं, दिसंबर की भी फाइल नहीं हुई है, मैं आपको नवंबर की दिखाता हूँ। GSTR 3B की जो टेबल नंबर 3.1.1 है, इसके अंदर आ, अगर आप एक online सेलर है, e-commerce ऑपरेटर है, तो पॉइंट नंबर 2 के अंदर taxable supply made by registered person through e commerce operator on which e commerce operator required to pay tax under section nine five, तो ये वाली फिगर आपकी ऑटो पॉपुलेट होकर के आ जाएगी GSTR 1 से। इससे रिलेटेड और भी डिटेल वीडियो मैं बनाऊंगा जो कि आपको FintaxPro के यूट्यूब चैनल पे भी डेफिनेटली देखने के लिए मिलेंगे। फैब मंथ के फर्स्ट वीक के अंदर मैं डिटेल लाइव सेशन लेके आऊंगा जनवरी मंथ की GSTR 1 किस तरीके से फाइल करनी है इस टॉपिक के ऊपर। आज का सेशन पसंद आया हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दो। और thank you so much for joining today session. Have a great time. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.